वेलकम बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आप सारे बच्चों का मोस्ट वेलकम है, स्वागत है। गुड मॉर्निंग, नमस्कार। आ जाइए हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं और एक एक करके चीज़ों को पढ़ेंगे। तो आज हमारा जो टॉपिक होगा वो क्या होगा बच्चों, सेकंड चैप्टर। कल हम लोगों ने फर्स्ट चैप्टर संसाधन से संबंधित जो चीज़ें थी उसको देख लिए थे, उसमें से कुछ चीज़ें बची हुई हैं जो आपके कहाँ पर लिंक हो रही हैं, जीएस आपके जो है एलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी से लिंक हो रही है, वहाँ पर हम लोग उसको पढ़ेंगे, ठीक है ना। आइए हम लोग आज हम लोग स्टार्ट करेंगे कौन सा आपका आज का जो टॉपिक हो जाएगा वो क्या हो जाएगा। आज का आपका टॉपिक होगा क्लास टेंथ का चैप्टर सेकंड, जिसका नाम क्या हो जाएगा आपका बच्चों, ये भी एनसीईआरटी ही है आपका, क्या है, एनसीईआरटी ही है। एनसीईआरटी का आज आपका हो जाएगा वन एवं वन्य जीव संसाधन, वन एवं वन्य जीव संसाधन, ये आज का आपका क्या हो जाएगा, चैप्टर हो जाएगा। इसी के बारे में हम लोग क्या करेंगे, बात करेंगे। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है वन, वन का मतलब होता है पेड़ पौधे, और दूसरा शब्द आपका क्या दिया हुआ है, वन्य जीव। वन्य जीव का मतलब होता है जीव, जीव का मतलब होता है कीड़े मकोड़े, जीव जंतु जो आप देख रहे हैं, हिरन, बकरी, खरगोश, ये सब। और संसाधन का मतलब क्या होता है, संसाधन का मतलब होता है जो मानव जीवन, मानव जीवन को सरल बनाए। क्या कर सके बच्चों, सरल बना सके, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, संसाधन या रिसोर्स के नाम से जानते हैं। यानी पेड़ पौधे भी मानव जीवन को सरल बनाते हैं और जीव जंतु भी क्या करते हैं, मानव जीवन को सरल बनाते हैं। कैसे? पेड़ पौधे हमको क्या देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं। पेड़ पौधे हमको क्या देते हैं बच्चों, ऑक्सीजन। उसके साथ साथ ये हमारे लिए लकड़ी प्रोवाइड करवाते हैं, और इसके साथ साथ ये हमारे लिए क्या, फल, सब्जियां और खाद्यान्न यानी अनाज वगैरह भी इन्हीं से हमको क्या है, मिलता है। इसका मतलब ये सारी चीज़ें मानव जीवन को क्या बनाती है, सरल बनाती हैं। और वन्य जीव की बात करेंगे तो ये भी क्या करता है, मानव जीवन को, ह्यूमन लाइफ को भी इजी करता है या सरल बनाता है। अगर हम लोग देखेंगे तो जो जीव जंतु होते हैं, हम लोग क्या करते हैं कि इन्हीं जीव जंतुओं का अगर हम लोग देखेंगे तो क्या देखने को पाएंगे कि जो हमारे जीव जंतु होते हैं, <clears throat> जो हमारे जीव जंतु होंगे बच्चों, इन्हीं जीव जंतु का हम लोग क्या करते हैं, शिकार करते हैं। ये इनको हम भोजन के रूप में इस्तेमाल करते हैं। ये पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी संतुलन का कार्य करते हैं। पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी संतुलन, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी संतुलन का भी ये क्या करते हैं बच्चों, काम करते हैं। ये हमारे लिए दुग्ध का क्या है, स्रोत हैं, दुग्ध का स्रोत हैं। हम लोग इनको क्या करते हैं, इन्हीं जीवों को परिवहन के रूप में इस्तेमाल करते हैं। किस रूप में? परिवहन के रूप में हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। तो ये आपके क्या हो जाएंगे, जितनी चीज़ें चाहे ये हो चाहे इधर हो, ये सारी चीज़ें क्या करती हैं, मानव जीवन को, मानव जीवन को ये बच्चों क्या करती हैं, सरल बनाती हैं या सिंपल बनाती हैं। इसलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं, रिसोर्स या संसाधन के नाम से जानते हैं। अब आइए हम लोग देखेंगे जीवों और वनस्पतियों के बारे में। किसके बारे में हमको बच्चों देखना है? जीवों और वनस्पतियों के बारे में देखना है। अगर हम लोग बच्चों देखेंगे तो भारत, ये जो कुछ भी जीव वनस्पतियों की बात कर रहे हो किसके बारे में, भारत के बारे में बात कर रहे हैं। तो पहला पॉइंट अगर हम लोग देखेंगे तो भारत के अंदर, भारत में जीवों और वनस्पतियों की संख्या, वनस्पतियों की संख्या तथा उनके बीच विविधता विद्यमान है। दूसरा पॉइंट लिखेंगे तो कहेंगे बहुत से जीव तथा वनस्पतियां, वनस्पतियां यद्यपि, यद्यपि विदेशी हैं, विदेशी हैं जो भारत में क्या है, मौजूद हैं, परंतु बहुत सी, बहुत सी स्थानीय प्रजाति, प्रजाति की भी पाई जाती हैं, प्रजाति की भी पाई जाती हैं। याद रखना, प्रजाति की भी क्या है बच्चों, आपकी प्रजाति की भी ये पाई जाती है। अब इन्हों दोनों पॉइंट को आप क्या करना, समझने की कोशिश करना। क्या करना बच्चों, इन दोनों पॉइंट को समझना। तो भारत में जीवों और वनस्पतियों की संख्या तथा उनके बीच विविधता विद्यमान है। अगर हम लोग भारत के अंदर देखेंगे तो बहुत सारे जीव पाए जा रहे हैं, बहुत सारी वनस्पतियां पाई जा रही हैं। असंख्य, इनकी संख्या लाखों करोड़ों में है और ये विश्व की विविधता का एक बहुत बड़े भाग को कवर करते हैं, लगभग बारह परसेंट के। हम लोग देखेंगे कि इनके बीच वैरायटीज भी बहुत ज़्यादा है। वैरायटीज का मतलब डिफरेंसेस भी, टाइप्स भी बहुत ज़्यादा है। जैसे भारत के अंदर देखेंगे तो विश्व में जितने भी वन पाए जा रहे हैं लगभग सभी प्रकार के वन पाए जा रहे हैं। चाहे उष्णकटिबंधीय वन की बात करें, चाहे चाहे आपके उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन की बात करें, चाहे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन की बात करें, चाहे शुष्क वन की बात करें, चाहे मरुस्थलीय वन की बात करें, चाहे हम लोग जो है शीतोष्ण प्रकार के वन की बात करें या टुंड्रा प्रकार के या ध्रुवीय प्रकार के वन की बात करें, भारत के अंदर सभी प्रकार के वन क्या हैं, पाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि भारत की भौगोलिक विविधता है, भारत के अंदर जलवायु की विविधता है, जिसके कारणवश भारत के अंदर ये बहुत बड़ी संख्या या मात्रा में पाए जाते हैं। ठीक है, दूसरा हमने क्या यहाँ पर बताया कि बहुत से जीव जो हैं क्या हैं, विदेशी हैं। भारत के अंदर बहुत सारे जीव और वनस्पतियां हैं जिनका मूल स्थान या जन्म कहाँ हुआ है, विदेशों में है, लेकिन वो भारत के अंदर पाई जाती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि भारत के अंदर अपनी स्थानीय कोई पहचान नहीं है जीवों और वनस्पतियों की। ऐसे बहुत से जीव, ऐसी बहुत सी वनस्पतियां भारत के अंदर बच्चों पाई जा रही हैं जो स्थानीय रूप में कहाँ की हैं बच्चों, इंडिया की हैं। स्थानीय रूप में कहाँ की हैं, भारत की हैं। और जब स्थानीय रूप में भारत की होंगी तो इसका मतलब सिंपल सा ये हुआ कि स्थानीय रूप से भारत की हैं, इसका मतलब उनकी पैदाइश भारत के अंदर हुई है, उनका ओरिजिन भारत के अंदर हुआ है, उनके पूर्वजों का विकास भारत के अंदर हुआ है और इस प्रकार भारत क्या है, विविधताओं से संपन्न है, स्थानीय प्रजातियों से भरपूर है। अब देखिए, आइए हम लोग देखते हैं कि इन प्रजातियों का वितरण कहाँ पर है और <clears throat> भारत का अंदर कौन सा क्षेत्र है जहां पर इनकी विविधता क्या है, इनकी संख्या अधिक है और वर्तमान में इन पर कौन सा किस प्रकार का क्या है बच्चों, संकट उत्पन्न हुआ है। इनके बारे में, इन दोनों पहलुओं के बारे में हमको क्या करना है, चर्चा करना है या डिस्कस करना है। तो अगर मेरे प्यारे बच्चों सबसे पहला पॉइंट हम लोग देखेंगे तो क्या देखने को पाएंगे, भारत में है ना, भारत में जैव विविधता जैव विविधता संपन्न क्षेत्र। अगर हम लोग बच्चों ये क्या करें कि भारत का मैप एक बना लें, ये क्या है बच्चों आपका इंडिया या भारत है, तो भारत में हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर आपका क्या है, पश्चिमी घाट है, यहाँ पर आपका ये क्या है, नॉर्थ ईस्ट है। और अगर हम लोग बच्चों बात करें किधर की, इधर की, तो ये आपका क्या हो जाएगा बच्चों, Andaman Nicobar, Andaman and Nicobar. This is Andaman and Nicobar, north east और वेस्टर्न घाट, या ये आपका क्या हो जाएगा बच्चों, ये आपका क्या हो जाएगा, पश्चिमी घाट हो जाएगा। वैसे तो भारत के अंदर भौगोलिक विविधता बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण इनकी संख्या भी क्या है, अधिक है, और इनके बीच अंतर भी बहुत अधिक है, इनके टाइप्स भी बहुत अधिक अधिक हैं। लेकिन मुख्य तौर पर अगर हम लोग देखेंगे तो हमारा नॉर्थ ईस्ट, अंडमान निकोबार और पश्चिमी घाट, ये तीन ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर जीवों और वनस्पतियों की बहुत सी संख्या पाई जा रही है। और आप देखोगे कि प्रत्येक साल प्रत्येक साल यहां पर नए नए खोज से नए प्रकार के जीव और <clears throat> वनस्पतियों की क्या की जाती है बच्चों, नए प्रकार के जीव और वनस्पतियों की हर साल खोज की जाती है। भारत का हॉट स्पॉट बोला जाता है किसको, हॉट स्पॉट किसको बोला जाता है बच्चों, आपके वेस्टर्न घाट या पश्चिमी घाट को भारत का हॉट स्पॉट बोला जाता है। तो भारत का हॉट स्पॉट किसको बोला जाता है, वेस्टर्न घाट को, पश्चिमी घाट को। और इस प्रकार से हम देखेंगे तो ये तीन स्थान है जहां पर जैव विविधता बहुत अधिक पाई जाती है, जीवों और वनस्पतियों की जो संख्या है वह संख्या बहुत अधिक पाई जाती है। अब आइए हम लोग आगे चलते हैं और देखते हैं कि वर्तमान में जो भारत के अंदर जीव तथा वनस्पतियां पाई जाती हैं, इनमें भारत के अंदर वर्तमान में जो जीव और वनस्पतियां पाई जाती हैं इन पर संकट है, किस प्रकार का संकट है, इनके बारे में हम लोग देखेंगे। तो क्या हम लोग हम लोगों को बच्चों क्या देखने को मिलेगा, हम लोगों को क्या चीज देखने को मिलेगा बच्चों, वर्तमान जीवों तथा वनस्पतियों पर संकट। वर्तमान जीवों और वनस्पतियों पर संकट है। संकट क्या है? पहली बार तो इनकी संख्या कम हो रही है। पहला क्या कहोगे बच्चों, संकट में देखोगे तो पहला जीवों और वनस्पतियों और वनस्पतियों की संख्या का कम होना। दूसरा, इन पर संकट की स्थिति, बहुत से जीवों और वनस्पतियों वनस्पतियों का विलुप्त होना। बहुत से जीवों और वनस्पतियों का क्या होना बच्चों, विलुप्त होना या गायब हो जाना। ये चीजें आपको क्या है देखने, जानने, समझने को मिलेंगी, ये सारी चीजें। अब ये जो चीजें हो रही हैं कि बहुत सी वनस्पतियां और जीव हैं जो क्या हो रहे हैं, समाप्त हो गए, वो नजर भी नहीं आ रहे। बहुत सारे ऐसे जीव और वनस्पतियां हैं जो आने वाले समय में समाप्त हो जाएंगे। तो यही देखना है कि ये ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है, इसके बारे में हमको क्या करनी है, बात करनी है। इसी के बारे में बच्चों बात करनी है कि इन पर जो संकट है, इन पर जो बच्चों क्या है, संकट है, वो क्या है। देखिए ध्यान से समझिएगा। इन पर संकट कारण क्या हो जाएगा बच्चों, संकट और कारण की हम लोग क्या करेंगे, चर्चा करेंगे, डिस्कशन करेंगे। चलिए ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, एक एक करके जितने भी पहलू होंगे उनके पहलुओं की हम लोग क्या करेंगे, बात करेंगे। इस संकट के कारण में सबसे पहला क्या हो जाएगा बच्चों, आप कहोगे निर्वनीकरण कर दो। बहुत सारे कारण हैं, सबको एक एक करके देख लेंगे। दूसरा कहोगे जलवायु परिवर्तन, ग्लोबल वार्मिंग, जलवायु परिवर्तन, ग्लोबल वार्मिंग। तीसरा क्या कहोगे, कृषि क्षेत्र का विस्तार, कृषि क्षेत्र का विस्तार तथा विस्तार तथा कृषि प्रणाली में परिवर्तन, कृषि प्रणाली में क्या हो जाएगा बच्चों आपका परिवर्तन। इसके साथ साथ अगर हम लोग बात करेंगे चौथे पॉइंट की, तो चौथा पॉइंट हम लोग क्या कहेंगे, कृषि क्षेत्र का विस्तार तथा कृषि प्रणाली में परिवर्तन। अगला हम लोग कहेंगे शिकार, शिकार। चौथे के बाद पांचवा यहां पर देख लेते हैं, शिकार हम लोग कर रहे हैं पर्यटन द्वारा बढ़ता हस्तक्षेप। उसके बाद फिर यहां पर छठा पॉइंट कह लिखेंगे, छठा परिवर्तन लिखेंगे बदलता आर्थिक, बदलती, बदलती लिखना, बदलती आर्थिक, बदलता आर्थिक सामाजिक क्रियाकलाप, बदलता आर्थिक सामाजिक क्रियाकलाप, आर्थिक सामाजिक क्रियाकलाप, बदलता आर्थिक सामाजिक क्रियाकलाप। तो ये आपके क्या हो जाएंगे बच्चों, इस प्रकार से ये छह कारक हो जाएंगे, इस प्रकार से ये छह फैक्टर हो जाएंगे, जिसके बारे में हमको क्या करना है, एक एक करके सारे पहलुओं के बारे में क्या है बातें करनी है, डिस्कशन करना है, ठीक है ना। चलिए हम लोग चलते हैं और इसको एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहला कौन सा है, निर्वनीकरण। निर्वनीकरण का मतलब क्या होता है, पेड़ पौधों की कटाई कर देना, पेड़ पौधों को क्या करना, काट देना। और जब भी बच्चों हम लोग क्या करते हैं कि पेड़ पौधों की कटाई कर दिया करते हैं, पेड़ पौधों को काट दिया करते हैं, तो इस पेड़ पौधों के काटने का रिजल्ट या आउटपुट आपको क्या देखने को मिलता है। जब भी बच्चों पेड़ पौधों को काट दिया जाता है ना, तो सबसे पहली चीज तो होगी कि पेड़ पौधों की संख्या नष्ट होगी। बहुत सारे पेड़ पौधे होंगे जिनकी वो भी आपके क्या है, जैव विविधता का पार्ट है। तो एक तो पहला संकट। दूसरा, इन पेड़ पौधों वनस्पतियों पर निर्भर रहने वाले जीव तथा अन्य वनस्पतियों पर भी क्या आ जाता है, संकट उत्पन्न हो जाता है, जिसके कारणवश जिस स्थान पर निर्वनीकरण किया जाता है, यानी पेड़ पौधों की कटाई की जाती है, उस पेड़ पौधों की कटाई के कारणवश ही क्या होता है, इनकी जो संख्या है वो कट घटने लग जाती है और वहां पर एक प्रकार से जैव विविधता पर संकट उत्पन्न हो जाया करता है, जिसके कारण पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी पर भी संकट उत्पन्न हो जाता है। दूसरा, जलवायु परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग।
जलवायु परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग के कारण हमको क्या चीज देखने को मिल रहा है कि जलवायु परिवर्तन के कारण किसी स्थान का तापमान या तो घट गया है, किसी स्थान का या तो तापमान बढ़ गया है, और इस तापमान घटने और बढ़ने के परिणाम स्वरूप वहां पर पाए जाने वाले जीव या जो वनस्पतियां हैं वो उस तापमान को क्या करते हैं, बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, उस वर्षा या आर्द्रता को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, क्योंकि वर्षा और आर्द्रता, तापमान ये तीनों जलवायु के हिस्से हैं। जब शब्द यूज करोगे जलवायु परिवर्तन तो इसका सिंपल सा मतलब होता है क्या कि इसका सिंपल सा मतलब होता है कि तापमान, आर्द्रता और वर्षा में किसी स्थान पर परिवर्तन हो रहा है, और जब किसी स्थान पर परिवर्तन होता है तो उसको जलवायु परिवर्तन बोलते हैं। जब भी किसी स्थान पर जलवायु परिवर्तन होता है तो वहां पर पाए जाने वाले जीव या वहां पर पाई जाने वाली वनस्पतियां उस परिस्थिति को क्या करती हैं, उस परिस्थिति या कंडीशन को बर्दाश्त नहीं कर पाती हैं, और जब उस परिस्थिति या कंडीशन को बर्दाश्त नहीं कर पाती हैं तो फिर क्या होता है कि वो मरने लग जाया करती हैं, और मरने लग जाते हैं तो वहां पर जीवों और वनस्पतियों पर संकट उत्पन्न हो जाता है। अगला क्या है, कृषि क्षेत्र का विस्तार और कृषि प्रणाली में परिवर्तन। कृषि क्षेत्र का विस्तार कर दिया गया है। कृषि क्षेत्र के विस्तार का सिंपल सा मतलब यह हुआ क्या कि कृषि क्षेत्र के विस्तार का मतलब यह होता है कि पहले क्या होता था, पहले क्या होता था कि कृषि क्षेत्र में क्या चीज होती थी कि कुछ ही भूभाग पर, सीमित भूभाग पर कृषि की जाती थी, बाकी भागों पर पेड़ पौधे लगे रहते थे, घास फूस लगे रहते थे, जहां जीव जंतु निवास करते थे, जहां पर सांप, बिल्ली, खरगोश तथा अन्य जीव जंतु क्या करते थे, रहते थे। लेकिन हम लोगों ने कुछ अब क्या कर दिया, अलग कर दिया। अलग क्या किया, कृषि क्षेत्र का विस्तार कर दिया, यानी अधिक भूभाग पर कृषि करने लग गए। और उस दौरान हम लोगों ने सबसे पहले तो जंगलों को काटा, यानी निर्वनीकरण किया। उसके बाद वहां पर जो घास थी उसको जलाया, और इस दौरान वहां पर जो भी जीव जंतु और वनस्पति थे सबको वहां से साफ कर दिया। तो जितना अधिक कृषि प्रणाली का विस्तार होगा, कृषि क्षेत्र का विस्तार होगा, कृषि भूमि का विस्तार होगा, उतना ही ज्यादा हम देखेंगे कि जो है जीवों और वनस्पतियों पर संकट उत्पन्न गहरा होता हुआ चला गया। अब इसी प्रकार से हम लोग क्या देखेंगे, कृषि प्रणाली में परिवर्तन भी हुआ है। पहले हम लोग क्या करते थे कि स्थानीय स्तर पर जो भी फसल होती थी उसको उगाते थे। जैसे कहीं पर गेहूं उगा रहे हैं तो कहीं पर चावल, तो कहीं पर लहसुन, तो कहीं पर प्याज, कहीं पर टमाटर, तो कहीं पर सोयाबीन, कहीं पर मटर, कहीं पर कुछ और उगा रहे थे। अब हम लोगों ने सारी चीजों को किनारे कर दिया है।
और सारी चीजों को किनारे करके क्या किया है, बाजार में जो कुछ मिल रहा था बीज, उसी को ले जाकर के खेत में लगा दिया। अब यूपी का वाला भी वही काम कर रहा है, हरियाणा वाला भी, दिल्ली वाला भी, लखनऊ वाला भी और नॉर्थ ईस्ट वाला भी, दक्षिण भारत का भी आदमी एक ही प्रकार के कृषि प्रणाली को अपनाए लिया है, उसमें फर्टिलाइजर यूज करने लग गया है। और जब ऐसा वो कर रहा है तो उसके करने का, उसके करने का बच्चों जो नेगेटिव इंपैक्ट है, जो नकारात्मक प्रभाव है, वो क्या देखने को मिल रहा है? उसके करने का मेरे प्यारे बच्चों नेगेटिव इंपैक्ट जो पड़ा है वो ये हुआ है कि जो जीव जंतु या वनस्पति हैं उन पर संकट उत्पन्न हो गया है, क्योंकि हम लोगों ने जो हमारी परंपरागत विविधताएं थी या डाइवर्सिटी थी उसको हम लोगों ने क्या किया है बच्चों, एक प्रकार से धीरे धीरे समाप्त कर दिया है। अगला हमारा क्या हो जाएगा, शिकार। शिकार कर रहे हैं हम लोग, मार रहे हैं हम लोग, जीव जंतुओं का विनाश कर रहे हैं, है ना, कबूतर हो या और भी चीजें हों, हम लोग उनको मार दे रहे हैं, हम लोग उसको मनोरंजन के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये संकट उत्पन्न हो रहा है। पर्यटन, पर्यटन आप देखेंगे कि टूरिज्म बढ़ रहा है, कहां पर? जैव विविधता जहां पर अधिक है, जैसे हिमालयी क्षेत्र है, नॉर्थ ईस्ट है, पश्चिमी घाट है, अंडमान निकोबार है, इन स्थानों पर लोग घूमने टहलने के लिए जा रहे हैं। तो ये क्या कर रहे हैं, घूमने टहलने के दौरान ये लोग क्या कर रहे हैं कि जीव जंतुओं का शिकार कर देंगे, वहां पर जो पेड़ पौधे हैं उनको ही वो नुकसान पहुंचा देंगे, वहां पर जा करके प्लास्टिक तथा अन्य प्रदूषणों का विस्तार कर देंगे, और इन सब कारणों से वहां पर क्या हो जाता है, वहां पर संकट उत्पन्न हो रहा है। इसके साथ साथ हम लोग देखेंगे बदलता आर्थिक सामाजिक क्रियाकलाप, हमारी जीवन शैली क्या हो रही है, बदल रही है। और इन बदलाव में क्या हो रहा है कि जैसे एक घटना हो रही है जिसको हम लोग क्या नाम दे दे रहे हैं, जिसको हम लोग कह देते हैं औद्योगिकरण तथा नगरीकरण, है ना। क्या नाम देते हैं बच्चों, औद्योगिकरण तथा नगरीकरण। आर्थिक क्रियाकलापों में बदलाव का ही नतीजा है कि क्या हो रहा है बच्चों, आपका औद्योगिकरण हो रहा है, और औद्योगिकरण के कारण क्या हो रहा है बच्चों, आपका नगरीकरण हो रहा है। और इस औद्योगिकरण और नगरीकरण का परिणाम क्या देखने को मिल रहा है कि नगरों का विस्तार हो रहा है और उद्योगों का विस्तार हो रहा है। इस इन दोनों का क्या हो रहा है, इन दोनों का विस्तार, और इन दोनों के विस्तार के कारण, इन दोनों के विस्तार के कारण जो जीव जंतु या वनस्पति हैं उन पर क्या हो रहा है, संकट उत्पन्न हो रहा है।
क्यों संकट उत्पन्न हो रहा है? क्योंकि मान लो एक ये पूरा एक क्षेत्र था, इस क्षेत्र में इतने ही दूर में क्या था, शहर बसा हुआ था, बाकी आसपास भूमि थी, जंगल थे, वन थे, जीव थे, सब थे। इस क्षेत्र का औद्योगिकरण और नगरीकरण हो गया, जिसके कारण इस पूरे क्षेत्र के जो भी वनस्पति और जीव थे उसको क्या कर दिया गया, काट दिया गया। यहां पर क्या बन गई, घर, यहां पर बन गई क्या बच्चों, आपकी बिल्डिंग बन गई। और जब इस स्थान पर बिल्डिंग या घर बन जाएगी तो जाहिर सी बात है इसका नकारात्मक प्रभाव, इसका क्या बच्चों आपका नकारात्मक प्रभाव या नेगेटिव इंपैक्ट हमको क्या होगा, देखने को मिलेगा। क्या होगा, नेगेटिव इंपैक्ट या नकारात्मक प्रभाव हमको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपकी हो जाएंगी। अब इसमें हमको कुछ और चीजें देखने को मिलेंगी जिसके कारण वनस्पति और जो जीव हैं उन पर संकट उत्पन्न हुआ है। वो कौन-कौन से और कारण हो जाएंगे, एक एक करके देख लेते हैं। जैसे एक कारण हमारा क्या हो जाएगा बच्चों, एक कारण हो जाएगा जीव जंतुओं के आवास का विनाश और इनके भोजन प्रक्रिया में बाधा। भोजन प्रक्रिया में क्या बच्चों आपका हो जाएगा, बाधा हो जाएगा। ये चीजें आपको क्या है देखने को मिलेगी। जीव जंतुओं के आवास का विनाश हो रहा है और इनके भोजन प्रक्रिया में क्या बच्चों आपके बाधा उत्पन्न हो रही है या फिर जो है बैरियर उत्पन्न हो रहा है, जिसकी वजह से भी जीव जंतुओं का क्या हो रहा है, समस्या हो रही है। विनाश का प्रमुख कारण क्या है बच्चों, आवास। हम लोग क्या चीज देखने को पाएंगे कि अभी हमने बताया कि किसी स्थान पर यह पूरा क्या था बच्चों, आपका जंगल था। इस जंगल में क्या रहता था, शेर, चीता, बाघ, खरगोश, बिल्ली, छिपकली, सारी चीज लोग रहते थे। आपने क्या किया, पूरे को काट दिया, पूरे को सफाई कर दिया। तो क्या होगा, उनके जो भी आवास वगैरह होंगे आप उस पर घर बना दिए, बिल्डिंग बना दिए, उनके आवास को अपने तोड़ दिया। तो बेचारे जाहिर सी बात है क्या होगा, जब घर भी न, घर ही नहीं रहेगा, तो जब घर नहीं रहेगा तो फिर कहाँ जाएंगे, फिर धीरे धीरे वो इधर उधर भागते बिड़रते हैं और उस दौरान उनकी धीरे धीरे क्या हो जाती है, इधर उधर जा कर के उनकी मृत्यु हो जाया करती है, उनकी डेथ हो जाया करती है। दूसरा क्या हो रहा है कि इनकी जो फूड साइकिल था, जो, जो इनका भोजन चक्र था, उसको भी हम लोगों ने क्या कर दिया, बाधित कर दिया है।
जिसकी वजह से समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं। इनके जीवनचर्या को हम लोगों ने क्या किया, बदल दिया है। जो इनका प्राकृतिक वातावरण था उसमें परिवर्तन कर दिया है। तो प्राकृतिक वातावरण में परिवर्तन के कारणवश भी समस्याएं देखने को मिल रही हैं। अब आप कहोगे ये प्राकृतिक वातावरण क्या है या प्राकृतिक पर्यावरण क्या है। जैसे हम लोग मोबाइल तरंगों का इस्तेमाल करते हैं, इन मोबाइल तरंगों से इस्तेमाल करने के कारणवश इसका नकारात्मक प्रभाव मधुमक्खियों के दिमाग और उनके जीवन चक्र पर पड़ा है। इन रेडियो तरंगों के प्रभाव के कारण देखा गया कि जो मधुमक्खियां अपने घर से निकलती थीं, जाती थीं, फूलों पर बैठती थीं और रस ला करके मधुमक्खी के छत्ते में डाल देती थीं। अब ये मधुमक्खियां जब जाती हैं तो इन तरंगों के कारणवश ये रास्ता अपना भटक जा रही हैं और रास्ता भटकने के कारणवश ये क्या हो रही है कि इनकी मृत्यु हो जाया कर रही है, अपने आवास तक नहीं पहुंच रहे हैं, जिसके कारणवश संकट उत्पन्न हो रहा है। इस प्रकार बच्चों हम लोग कह सकते हैं कि ये सारे आपके क्या हो जाएंगे बच्चों, ये आपके जो है कारण हो जाएंगे, ये सारे के सारे रीजन हो जाएंगे जो क्या कर रहे हैं, इस पर संकट उत्पन्न कर रहे हैं, पर्यावरण पर एवं पारिस्थितिकी पर प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, संकट उत्पन्न कर रहे हैं, समस्याएं उत्पन्न कर रहे हैं। यहां तक सारे बच्चों को उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं कि ये जो पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी पर संकट उत्पन्न हुआ है, है ना, इन पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी पर जो संकट उत्पन्न हुआ है ये एक प्रकार से क्या है, समस्या है। अगर हम लोग चाह रहे हैं कि इनको सुरक्षित रखें, इनको सेफ रखें, इनकी संख्या घटे ना, है ना, तो हमको कुछ करना पड़ेगा। पहला पहला काम तो यही करना पड़ेगा, यानी नियंत्रण का प्रयास। क्या करें बच्चों, नियंत्रण का प्रयास, है ना, कंट्रोल की कोशिश की जानी चाहिए। अगर हम लोग बच्चों नियंत्रण का प्रयास करें या कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे तो इन कंट्रोल करने के दौरान हमको क्या चीज देखने को मिलेगा, जल्दी से बताओ। अगर हम लोग इस पर नियंत्रण स्थापित करना चाहें, अगर कंट्रोल स्थापित करना चाहें, तो इस कंट्रोल स्थापित करने के दौरान क्या चीजें देखने को मिलेगी। आइए, जो सबसे पहली चीज देखने को मिलेगी वो क्या हो जाएगा, सबसे पहली चीज हमको देखने को मिलेगा नियंत्रण का प्रयास। नियंत्रण के प्रयास में अगर हम लोग देखेंगे, पहला नियंत्रण का प्रयास क्या किया जाए कि अनुकूल आवास इनके लिए क्या दिया जाए, है ना, अनुकूल आवास और भोजन अनुकूल आवास और भोजन कर दिया जाए। दूसरा, इनके इनके लिए सुविधाओं का विकास, सुविधाओं का विकास कर दिया जाए। तीसरा, जो भी नकारात्मक प्रभाव करने वाली विषय वस्तु हैं, है ना, क्या लिखेंगे, नकारात्मक रूप से रूप से प्रभावित करने वाले करने वाले विषयों पर नियंत्रण। क्या हो जाएगा, नकारात्मक रूप से प्रभावित करने वाले विषयों पर हमको क्या करना पड़ेगा बच्चों, कंट्रोल लाना होगा, नियंत्रण स्थापित करना होगा। और इसके साथ साथ वन टू थ्री हो जाएगा। और इस थ्री के बाद अगर हम लोग फोर पॉइंट की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, अनुकूल आवास, भोजन, सुविधाओं का विकास, नकारात्मक रूप से प्रभावित करने वाले विषयों पर नियंत्रण या कंट्रोल। और इसके साथ साथ बच्चों अगर हम लोग चौथे पॉइंट की बात करेंगे तो चौथा पॉइंट आपका क्या हो जाएगा, इसको बताओ। इसमें हम लोग कहेंगे कि इनके <clears throat> इनको कृत्रिम रूप से, इनको कृत्रिम रूप से, कृत्रिम रूप से, कृत्रिम रूप से, इनको कृत्रिम रूप से भी बढ़ाए जाने का प्रयास, कृत्रिम रूप से भी इनको बढ़ाए जाने का क्या करना चाहिए बच्चों, कोशिश करनी चाहिए या प्रयास करना चाहिए। तो ये आपके क्या हो जाएंगे बच्चों, इस प्रकार से ये फोर फैक्टर हो जाएंगे, चार कारक हो जाएंगे। आइए हम लोग इन कारकों को हम लोग क्या करेंगे, एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं, है ना। क्या करते हैं, इन कारकों को हम लोग एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। हमने कहा अनुकूल आवास अगर भोजन दे दोगे तो इनके विनाश का जो कारण है वो क्या हो जाएगा, थोड़ा सा कम हो जाएगा और आप इनको सुरक्षित कर सकते हो। इनके लिए सुविधाओं का विकास कर दिया जाए, बेहतर सुविधाएं हों, तब ये संकट की स्थिति कम हो जाएगी। जैसे कि निर्वनीकरण आप मत कीजिए, कृषि प्रणाली का विस्तार कम कीजिए, स्वदेशी कृषि प्रणाली को आप बढ़ावा दीजिए, जन जागरूकता लाइए, शिक्षा लाइए, नैतिक मूल्यों का लोगों के अंदर विकास कीजिए, कानून को आप क्या कीजिए, कानून को प्रभावी बनाइए, यानी कानून को बेहतर कीजिए, कानून का लोगों के अंदर डर हो तब सलमान खान जैसे लोग जो जाके हिरन को मार दे रहे हैं वो शायद नहीं मारेंगे अगर लोगों के अंदर कानून का डर हो जाएगा।
और अगर नहीं रहेगा तो इस तरह की हरकतें होती रहेंगी और जीवों और वनस्पतियों पर संकट क्या रहेगा, विद्यमान रहेगा, बना रहेगा। इसके साथ साथ बच्चों अगर हम लोग देखेंगे तो हमारे पास जो है क्रायो प्रिजर्वेशन है और बहुत सी तकनीकी है जिसके माध्यम से इनके जीन को सुरक्षा दी सक दी जा सकती है और इनको बढ़ाने का कृत्रिम रूप से प्रयास भी किया जा सकता है। ठीक है ना। इनकी संख्या को बढ़ाने के लिए लैब मेथड का इस्तेमाल कर सकते हैं और उसका प्रयोग करके इनकी संख्या को हम लोग बढ़ा भी सकते हैं। नकारात्मक रूप से प्रभावित करने वाले कारकों पर नियंत्रण अगर स्थापित कर दिया जाए तो उसके जरिए भी इनकी संख्या को हम लोग बढ़ा, खत्म होने, समाप्त होने से बता सकते हैं। जैसे निर्वनीकरण ना किया जाए, पर्यावरण पर्यटन जो बढ़ावा मिल रहा है पर्यटन पर थोड़ा सा नियंत्रण स्थापित किया जाए, जैसे पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी पर संकट उत्पन्न हो रहा है उसको कम किया जाए, जलवायु परिवर्तन ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है उस पर नियंत्रण स्थापित किया जाए। बात समझ रहे हो ना। अगर ये सारी चीजें हम लोग करेंगे तो इन पर जो संकट की स्थिति पाई जा रही है, जो संकट की स्थिति विद्यमान है, उस पर हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं और कंट्रोल करके इनके जो नकारात्मक प्रभाव हैं, जो नेगेटिव इंपैक्ट हैं, उसको हम लोग लिमिटेड कर सकते हैं या सीमित कर सकते हैं। ठीक है ना। यहां तक सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा, उम्मीद करता हूं। यहां तक समझ में आया नहीं आया बताओ जल्दी से। ठीक है ना। तो ये सारी चीजें आपकी क्या है, हो जाएंगी। मुझे उम्मीद है कि आप सारे बच्चों को जो मैं बता रहा हूं अच्छे से समझ में आ रहा होगा, कोई डाउट नहीं होगा, एकदम चीजें क्लियर चल रही होंगी, है ना, कोई डाउट तो नहीं होगा। चलिए, तो ये क्लास बच्चों अब यहीं तक रहेगी। हम लोग फिर मिलेंगे अगली क्लास में, तो वहां पर इसके आगे जो भी चीजें हैं उसके बारे में क्या करेंगे हम लोग बात करेंगे और चीजों को क्या करेंगे, पढ़ेंगे। तो आज के लिए बच्चों यहीं पर रहेगा। जब हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे तो फिर आगे हम लोग क्या करेंगे, इसको पढ़ेंगे और चीजों को क्या करेंगे, कवर भी करेंगे। ठीक है ना। तो आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का क्लास में बने रहने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।